एमे हम लोग एगो आसान सा Sewing machine बनाइन जा। एकरे लिए एगो रबर वाला चप्पल का टुकड़ा ले लें, ओकरे अंदर तीन गो खड्डा बना लें। एकरे बाद एगो लंबा झाड़ू को कांडी ले लें, ओके मोड़ के आखिर के दू गो खड्डा में ओके डाल लें, एक तरह गोल आकार बना के। आप लोग देख सकें जा कैसे। ओकरे बाद एगो सीधा कांडी लेके ओके बीच वाला खड्डा में डाल दें। एकरे बाद दू गो झाड़ू को कांडी लें और पहिलका और आखिरी के नीचे से और बीच वाला के ऊपर से डाल लें। आप लोग देख सकें जा कैसे। ऐसन कइले के बाद ये दोनों कांडी ओकरे अंदर लॉक के जैसन अटक जाई। ऐसन कइले के बाद दोनों डंडी पकड़ के ए machine के हिलाएं। आप लोग देख सकें एमे से बहुत अच्छा आवाज आएला, टिक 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 वाला। ऐसे हम लोग धागा के जैसन टाका भी मार सकेनी जा। वापस हुए Sewing machine ले लें और दोनों कांडी के पहले के जैसे अंदर डाल के रख लें। आप लोग देख सकेनी जा कैसे। ओकरे बाद एगो पत्ता ले लें और बीच का डंडी और ऊपर का दू गो डंडी के बीच में ओकर मुंह डाल दें। ऐसन कइले के बाद machine के वापस गोल गोल घुमाएं। आप लोग देख सकेनी जा कि पत्ती आगे चलत जाई और एक समय पे वापस बाहर निकल जाई। पत्ती निकलने के बाद अगर आप लोग पत्ती के देखन जा तो ओकरे अंदर बहुत सारा छोट छोट खड्डा दिखी, वैसने जैसन Sewing machine में कपड़ा जइले के बाद होएला।